हेलो स्टूडेंट्स, प्रिंस सर के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। आखिर क्यों रोक रखा है mppsc 2020 का परिणाम? इसका जवाब लेने के लिए कल mppsc 2020 के अभ्यर्थी ठीक सुबह 10 बजे पहुंच रहे हैं आयोग के कार्यालय। आप सभी जितने भी अभ्यर्थी हैं, मैं उनसे अपील करता हूं कि देखिए, अगर आपको अभ्यर्थियों की मांग जायज़ लगती हैं, मेरी तरफ से तो मैंने कह दिया है कि देखिए, कोई भी परीक्षा हो, चाहे mppsc 2019 हो, 2020 हो, 21 हो या व्यापम की परीक्षाएं हों, रिजल्ट नहीं रुकने चाहिए। कारण यह है कि अगर एक परीक्षा का रिजल्ट रुकता है तो आगे आने वाली 21, 22 सभी परीक्षाओं का रिजल्ट रुक जाएगा, क्योंकि फाइनल नौकरी नहीं मिलेगी, नियुक्ति पत्र जारी नहीं होंगे। और हम परीक्षा देने के लिए नहीं पढ़ते हैं, हम नौकरी लेने के लिए पढ़ते हैं, ये भी आपको याद रखना होगा। तो वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि देखिए, जितनी भी सरकारी संवैधानिक संस्थाएं हैं, उनसे जवाब लेने का, उनसे क्वेश्चन पूछने का अधिकार हमें संविधान ने दिया है। इसमें आप शांतिपूर्ण तरीके से संगठित होकर आराम से आप अपनी बात रख सकते हैं, पूछ सकते हैं और आप जाकर उनसे ठोस आश्वासन ले सकते हैं ताकि mppsc 2020 के संबंध में स्थिति स्पष्ट हो सके। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। डिस्क्रिप्शन में हमारे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक की लिंक्स दी गई हैं, उनको भी ज्वाइन कर लीजिए। और मुख्य परीक्षा 2019, 2021 एवं प्रीलिम्स 2022 के लिए आपको एक रणनीति की आवश्यकता होगी, एक कंटेंट टेस्ट सीरीज़ की आवश्यकता होगी इवैल्यूएशन के लिए। तो आप हमारे स्क्रीन पर दिख रहे इस नंबर पर हमें व्हाट्सएप करिए और प्रिंस सर से मार्गदर्शन प्राप्त करिए। साथ ही मैं आपसे ये कहूँगा कि देखिए, mppsc 2020 का रिज़ल्ट लाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमें अगर ये तय करना है, ये पता करना है कि 2000 रिज़ल्ट के 2019 के रिज़ल्ट में कोई खामी है, कमी है, तो ये हम 2020 का रिज़ल्ट आने के बाद ही कंपेयर कर पाएंगे, क्योंकि अभी वो रिज़ल्ट नए फार्मूले से बना है, नया तरीके से बना है, ये क्लियर नहीं हो पा रहा है कि किस तरीके से बनाया है। 2020 का बने आएगा तो हम कंपेयर कर पाएंगे, उसमें हम ये डिसाइड कर पाएंगे कि क्या बिल्कुल सही बनाया गया है। दूसरा, 8713 का फार्मूला ये किस तरह से लगाते हैं ये देखना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर 20 की भर्ती रुकी रही तो 21 की ज्वाइनिंग नहीं होगी, 22 का तो छोड़ ही दीजिए आप। तो क्या सिर्फ 2019 वालों को ही सिर्फ नौकरी मिलना चाहिए, 20, 21, 22 वाले इंतज़ार करेंगे? तो ऐसा नहीं है, सबको नौकरी मिलना चाहिए, सबको रोज़गार मिलना चाहिए और सबके सपने सच होना चाहिए, चाहे वो कोई भी भर्ती हो। तो मेरा आप सभी से यही कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी अभ्यर्थी बच्चे जो भी इस मुहिम का हिस्सा बनना चाहते हैं, कल सुबह 10 बजे आयोग के कार्यालय पहुंचिए और वहां पर जो भी छात्र हैं अपनी मांगों को लेकर जो भी मुद्दे उठा रहे हैं शांतिपूर्ण तरीके से, संवैधानिक तरीके से, जिस तरह से हमारा कहना चाहिए कि वेल क्वालिफाइड स्टूडेंट्स हैं MPPSC के, उसी तरह से सभ्य तरीके से पेश आएँ और वहाँ पर जाएं। ऐसा छात्रों ने कहा है कि आप सभी को मैसेज दे दें, तो ये मैसेज आपको मैं फॉरवर्ड कर रहा हूँ। हमेशा ही आप सभी की हेल्प करता हूँ ताकि आप सभी बच्चे रोज़गार आपको मिले, आपके सपने साकार हों। न केवल पढ़ाई लिखाई के माध्यम से ये कोशिश करता हूँ, बल्कि आपको अवेयर भी रखता हूँ और भी सबको जोड़ने का प्रयास करता हूँ कि एक टीचर होने के नाते हम सभी आपस में इकट्ठे रहें, इकट्ठे होकर अपनी मांगों को उठाएं और सबको नौकरी रोज़गार मिले, ऐसी ही हमारी भावना रहती है। तो ओके स्टूडेंट्स, नंबर आपको सभी को दिख ही रहा होगा। आप इस पर आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए, चाहे वो व्यापम की परीक्षा हो, MPPSC की परीक्षा हो या अन्य कोई मार्गदर्शन हो, उसके लिए हमें आप व्हाट्सएप करिए। अपने दोस्तों, मित्रों, सहपाठियों को ज़रूर बताइए, क्योंकि मौके बार बार नहीं आएंगे, भर्तियाँ बार बार नहीं आएंगी। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। धन्यवाद।